Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 29 नवंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से Current Affairs Funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें आपको Current Affairs के साथ साथ स्टैटिक जीके भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी Current Affairs Funda ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। हमारे PDF कोर्स संबंधी यदि आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। Hirakud dam is built across which river? Hirakud बांध किस नदी पर बना है? ऑप्शंस आपके सामने है ब्यास, कावेरी, नर्मदा या फिर महानदी। जल्दी से आप आंसर कर दीजिए कमेंट बॉक्स में, फिर आगे बढ़ते हैं। Who has become the first woman president of the Indian Olympic Association? भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन ए है पीटी उषा। पीटी उषा नाम आप सभी ने सुना है, लेजेंडरी फॉर्मर एथलीट रही हैं। ये इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन आईओए की प्रेसिडेंट बन गई हैं। एक्चुअली ये लोन कंटेंडर थी, इनके अलावा और किसी ने नॉमिनेशंस फाइल नहीं किए थे, तो इसलिए इनको चुन लिया गया है। कोई कंपटीशन इनके सामने नहीं था। और आपको जानना चाहिए, ये फर्स्ट वुमेन है जो कि इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के प्रेसिडेंट पद पर पहुंची है। अगर हम पिचानवे साल के इतिहास की बात करें इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन में, तो कभी ऐसा नहीं हुआ कि कोई महिला इस पद पर, इस पद तक पहुंची है। साथ ही ये फर्स्ट ओलंपिक विनर हैं और इंटरनेशनल मेडलिस्ट हैं जो इस पोस्ट पर पहुंची हैं। आपको जानना चाहिए, इससे पहले राज्यसभा के लिए भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के तौर पर इलेक्ट हो चुकी हैं। अच्छा, इन्होंने उन्नीस सौ बयासी से उन्नीस सौ चौरानवे के बीच एशियन गेम्स में ग्यारह मेडल्स जीते, जिसमें कि चार गोल्ड मेडल्स रहे। साथ ही इन्होंने सियोल एशियन गेम्स नाइनटीन एटी सिक्स में चार गोल्ड मेडल्स जीते, एक दो सौ मीटर में, एक चार सौ मीटर में, एक चार सौ मीटर हर्डल्स में, एक four by four hundred relay में। साथ ही इन्होंने हंड्रेड मीटर्स में सिल्वर मेडल भी जीता। आपको जानना चाहिए, इन्हें गोल्डन गर्ल बोला जाता है, पयोली एक्सप्रेस बोला जाता है। ये कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि पयोली एक्सप्रेस के नाम से किसे, अ, जो है हम बोलते हैं, तो सही आंसर पीटी उषा है। Queen of Indian track and field भी इन्हें बोला जाता है। आपको जानना चाहिए इनका जो फुल नेम है, जो पीटी उषा जो फुल नेम है, ये है पिलावुला कंडी थेकेरा परम्बिल उषा। ये केरल राज्य से आती हैं।
अगर हम इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की बात करें, इसकी स्थापना 1927 में हुई थी। हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है और इसके सेक्रेटरी जनरल राजीव मेहता हैं। Name the Padma Shri and Khel Ratna Arjun awardee who has become ambassador of the TB Mukt Bharat campaign. Padmashri और खेल रत्न अर्जुन अवार्डी का नाम बताइए जो टीबी मुक्त भारत अभियान की राजदूत बने हैं या फिर बनी है। ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है दीपा मलिक। तो आपको जाना चाहिए पद्मश्री, खेल रत्न अर्जुन अवार्डी और इंडिया की फर्स्ट वुमेन पैरालंपिक मेडलिस्ट, साथ ही पैरालंपिक कमेटी ऑफ इंडिया की प्रेसिडेंट दीपा मलिक, इन्होंने टीबी मुक्त भारत कैंपेन को अपना सपोर्ट किया है, अपना सपोर्ट दिया है। साथ ही इसकी नेशनल एम्बेसडर भी बन गई हैं और निक्षय मित्र भी ये बन गई हैं। आपको जानना चाहिए सितंबर के महीने में भारत के प्रेसिडेंट ने प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान लॉन्च किया था। साथ ही 2025 तक टीबी एलिमिनेट करने के लिए निक्षय 2.0 पोर्टल भी अनाउंस किया था। तो याद रखिएगा कि जो ये निक्षय पोर्टल है ये टीबी से संबंधित है। Which edition of Aero India will be held at the Yelahanka Air Force Station in Karnataka's Bengaluru from February 13? 13 फरवरी से कर्नाटक के बेंगलुरु में येलहंका वायु सेना स्टेशन में एरो इंडिया का कौन सा संस्करण आयोजित किया जाएगा? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है फोर्टीन्थ। तो आपको जानना चाहिए कि एरो इंडिया जो कि एशिया का लार्जेस्ट एरो शो है, इसका चौदहवां एडिशन येलहंका एयरफोर्स स्टेशन जो कि कर्नाटक के बेंगलुरु में है, यहाँ पर संपन्न होगा 13 से 17 फरवरी 2023 के बीच में। ये एक बाइनियल शो है और आपको जानना चाहिए पाँच दिन तक ये चलता है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड हॉल, ये नोडल एजेंसी है जो भी डिफेंस इवेंट्स हमारे देश में होते हैं उसके लिए नोडल एजेंसी एच एल रहता है और इस एरो शो को भी यही ऑर्गेनाइज करने वाला है इस साल। बाकी आपको जानना चाहिए अक्टूबर 2022 में डिफेंस एक्सपो 2022 ये गांधीनगर गुजरात में संपन्न हुई है। Which renowned global management consultancy has the the Uttarakhand government hired to help the state achieve its target of doubling its gross state domestic product GSDP in the next five years? Uttarakhand सरकार ने अगले पाँच वर्षों में अपने सकल राज्य घरेलू उत्पाद को दोगुना करने के अपने लक्ष्य को हासिल करने में मदद करने के लिए किस प्रसिद्ध वैश्विक प्रबंधन परामर्शदाता को चुना है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है मैकिन्से।
तो आपको जानना चाहिए कि उत्तराखंड सरकार ने एक टारगेट बनाया कि अगले पाँच साल में जो इनकी ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट है यानी कि जीएसडीपी है उसको डबल कर दिया जाए। तो इसके लिए इन्होंने एक ग्लोबल मैनेजमेंट कंसल्टेंसी फर्म है मैकेंसी, इसको हायर किया है। आपको बता दें उत्तराखंड सरकार का लक्ष्य है कि 2.73 लाख करोड़ रुपीस की जो जीएसडीपी है फिलहाल इसको दोगुना कर दी जाए, 5.5 लाख करोड़ रुपीस कर दिया जाए अगले पाँच साल में। आपको जानना चाहिए कि ये जो कॉन्ट्रैक्ट साइन किया गया है, एग्रीमेंट साइन किया गया है मैकेंसी के साथ, ये दो साल का एग्रीमेंट है और इसके तहत जो ये कंपनी है ये agriculture, horticulture, urban service sector, infra projects, तो इन सभी क्षेत्र में कार्य करेगी और लोगों की इनकम बढ़ पाए इस तरह के प्रयास इसके रहेंगे। अच्छा, उत्तराखंड से ही संबंधित आपको एक और जाननी चाहिए, हाल ही में ईगास फेस्टिवल मनाया गया है, इसे बूढ़ी दिवाली बोलते हैं। तो ये पाँच दिन का फेस्टिवल होता है और दिवाली के बाद जो फर्स्ट अमावस्या होती है उस दिन ये शुरू होता है और उत्तराखंड में जौनसार बावर रीजन में ये सेलिब्रेट किया जाता है। ईगास उत्तराखंड में हॉलीडे होता है ये। Which one of these is the new animal to earn the tag of food animal by the Food Safety and Standard Authority of India FSSAI? इनमें से कौन सा नया जानवर है जिसे भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण द्वारा खाद्य पशु का टैग दिया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है हिमालयन याक। तो देखिए हिमालयन याक, इसको फूड एनिमल टैग दिया गया है Food Safety and Standards Authority of India FSSAI के द्वारा। आपको जानना चाहिए जो टैग है ये हिमालयन याक को दिया जाने का जो प्रपोजल है ये Dirang Arunachal Pradesh based National Research Centre on Yak द्वारा ये प्रपोजल दिया गया था। देखिए ये भी स्टैटिक क्वेश्चन का, स्टैटिक जीके का एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि National Research Centre on Yak कहाँ पर है, ये कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। आपको जानना चाहिए कि जो याक है ये हिमालयन रीजन में पाया जाता है, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, नॉर्थ बंगाल, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, लद्दाख, जम्मू एंड कश्मीर, जबकि जो वाइल्ड याक है ये तिब्बत में पाया जाता है। 2019 की अगर हम सेंसस की बात करें उसके हिसाब से भारत में अट्ठावन अट्ठावन हज़ार फिफ्टी एट थाउजेंड याक्स हैं और अगर 2012 की सेंसस से हम कंपेयर करें तो 25% ड्रॉप देखने के लिए मिला है इनकी संख्या में। International Day of Solidarity with the Palestinian people is observed on which day? फिलिस्तीनी लोगों के साथ एकजुटता का अंतर्राष्ट्रीय दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है नवंबर 29।
तो आपको जानना चाहिए International Day of Solidarity with the Palestinian People, ये एक यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइज्ड ऑब्जर्वेंस है और हर साल 29 नवंबर को ये जनरली सेलिब्रेट किया जाता है, मनाया जाता है, क्योंकि 29 नवंबर को रेजोल्यूशन 181 इसकी एनिवर्सरी होती है। तो ये यूनाइटेड नेशंस का एक रेजोल्यूशन है, रेजोल्यूशन 181 इसको बोला जाता है। तो ये कहता है कि जो पैलेस्टीन है उसको दो भागों में जो है पार्टीशन उसका कर देना चाहिए, एक अरब और एक Jewish. ISRO conducted 200th consecutive successful launch of which sounding rocket? ISRO ने किस साउंडिंग रॉकेट का लगातार 200वां सफल परीक्षण किया, सफल प्रशिक्षण किया? सही आंसर ऑप्शन बी है आर एच टू हंड्रेड। तो आपको जानना चाहिए आर एच टू हंड्रेड जो कि इसरो का एक वर्सेटाइल साउंडिंग रॉकेट है, इसकी two hundred consecutive successful launch की गई है थुम्बा तिरुवनंतपुरम केरल से। आपको जानना चाहिए कई तरह के कैंपेन जैसे इक्वेटोरियल इलेक्ट्रोजेट और Leonid meteor shower, Indian middle atmosphere programme, monsoon experiment, middle atmosphere dynamics और सूर्य ग्रहण 2010, ये सभी इसी साउंडिंग रॉकेट द्वारा कंडक्ट किए गए हैं। In November, which bank launched an electronic bank guarantee in partnership with National E-Governance Services Limited? नवंबर में किस बैंक ने National e Governance Services Limited के साथ साझेदारी में एक इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी लॉन्च की है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी है केनरा बैंक। तो जानिएगा कि केनरा बैंक ने यहाँ National e Governance Services Limited N E S L के साथ पार्टनरशिप में इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी लॉन्च की है। तो इसी के साथ अब जो केनरा बैंक है ये एपीआई बेस्ड, एपीआई मतलब application programming interface based digital workflow जो है प्रोवाइड कराता है जो बैंक गारंटीज है उनका। और इसमें जो फिजिकल इशुएंस है, स्टाम्पिंग है, वेरिफिकेशन है, पेपर बेस्ड रिकॉर्ड मेंटेनेंस है, तो इन सभी को जो आवश्यकता है उसको एलिमिनेट कर दिया गया है। आपको जाना चाहिए जो एन ई एस एल के M D and C E O है ये देवज्योति रे चौधरी हैं। अच्छा, हाल ही में केनरा बैंक को नंबर वन रैंक किया गया है Ministry of Electronics and Information Technology द्वारा फिस्कल ईयर 2021-22 में डिजिटल पेमेंट परफॉर्मेंस के लिए। केनरा बैंक के बारे में आपको जानना चाहिए, M D and C E O L V Prabhakar हैं, हेडक्वार्टर्स बेंगलुरु कर्नाटक में है, टैगलाइन है टुगेदर वी कैन. अच्छा, हाल ही में हमने ये भी देखा था कि एफ एस आई बी ने सत्यनारायण राजू को रिकमेंड किया है कि केनरा बैंक के M D and C E O post के लिए। ठीक है, अभी रिकमेंड किया गया है, अभी M D and C O बने नहीं है सत्यनारायण राजू। एफ एस आई बी का क्या मतलब है? Financial services institutions bureau.
Post harvest management centre and rural collection centre have been inaugurated in which state? Post harvest management centre और रूरल कलेक्शन सेंटर का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? सही आंसर ऑप्शन ए त्रिपुरा है। तो जानिएगा त्रिपुरा के चीफ मिनिस्टर मानिक शाह, इन्होंने post harvest management centre and rural collection centre ये गोलाघाटी में इनोग्रेट किया है और जो 500 फार्मर्स हैं, स्पेशली जो वीकली ट्रेडर्स हैं, उनको इसका फ़ायदा मिलेगा। त्रिपुरा की बात करें, गवर्नर सत्यदेव नारायण आर्य हैं, कैपिटल अगरतला है। Wild life summit has adopted India's proposal for enhanced protection of which turtle species? वन्यजीव शिखर सम्मेलन ने कछुओं की किस प्रजाति के संरक्षण के लिए भारत के प्रस्ताव को अपनाया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है, लेट्स सॉफ्ट सेल टर्टल। तो जानिएगा convention on international trade in endangered species यानी कि साइट्स, तो इसके तहत जो लेट्स सॉफ्ट सेल टर्टल है इनके प्रोटेक्शन को और मजबूती मिली है भारत के द्वारा। कैसे? इंडिया का एक प्रपोजल, इंडिया द्वारा एक प्रपोजल दिया गया था जिसमें कहा गया था कि जो ये साइट्स जो कन्वेंशन है तो इसमें जो लेट्स सॉफ्ट सेल टर्टल है ये अपेंडिक्स सेकंड में, इसको अपेंडिक्स वन में आप जो है डाल दीजिए, इंसर्ट कर दीजिए। तो इस प्रपोजल को अडॉप्ट कर लिया गया है जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज होती हैं उनके द्वारा नाइनटीन्थ मीटिंग एट पनामा में। तो इससे क्या होगा, अब जो लीगल इंटरनेशनल ट्रेड होता है इन टर्टल का, तो वो जो है कमर्शियल पर्पसेस के लिए नहीं होगा। लिखा है ना, this will ensure that legal international trade in the species does not take place for commercial purpose. Commercial purposes के लिए अब इसका जो है ट्रेड नहीं होगा। तो अपेंडिक्स जो वन होता है उसमें काफ़ी सख्त नियम होते हैं। आपको जानना चाहिए जो ये टर्टल है ये large fresh water soft shelled turtle होता है, पेनिनसुलर इंडिया में पाया जाता है और आईयूसीएन की लिस्ट में क्रिटिकली इंडेंजर्ड है ये। अगर हम बात करें साइट्स की तो इसका हेडक्वार्टर्स या ये कहाँ पर लोकेटेड है, जेनेवा स्विट्ज़रलैंड में है। और ये जो ट्रीटी है ये 1973 में साइन करने के लिए ओपन हुई थी और कब से लागू हुई, 1 जुलाई 1975 में। जो बड़े एग्ज़ाम होते हैं जैसे पीसीएस, आईएएस, उनमें यहाँ से इससे क्वेश्चन बनता है, जो ये कन्वेंशन है इससे क्वेश्चन बन जाता है। Which village in Tamil Nadu has been notified as the state's first biodiversity heritage site? Tamil Nadu के किस गांव को राज्य की पहली जैव विविधता विरासत स्थल के रूप में अधिसूचित किया गया है? सही आंसर ऑप्शन बी है अरिटापट्टी।
तो जानिएगा अरितापट्टी ये तमिलनाडु में फर्स्ट बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट के रूप में नोटिफाई की गई है। ये जो साइट है ये अरितापट्टी और मीनाक्षीपुरम विलेजेस की एक सौ तिरानवे दशमलव दो एक पाँच हेक्टेयर्स का जो एरिया है उसमें फैली हुई है। ये मदुरई डिस्ट्रिक्ट में आती है और बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट 2002 के तहत इसको नोटिफाई किया गया है। क्या नोटिफाई किया गया है? First biodiversity heritage site. आपको जानना चाहिए इसमें काफ़ी rich biological and historical significance ये विलेज रखता है। यहाँ पर लगभग 250 बर्ड स्पीसीज की उपस्थिति रहती है, जिसमें कि तीन फ्लैगशिप रैप्टर स्पीसीज भी शामिल हैं। बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट की सेक्शन 37 के अनुसार स्टेट गवर्नमेंट्स को ये पावर दी गई है कि वो लोकल बॉडीज़ के साथ कंसल्ट करके किसी एरिया को बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट्स जो है चुन सकते हैं या नोटिफाई कर सकते हैं। आपको जानना चाहिए भारत में चार बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स हैं। एक है हिमालय, दूसरा है इंडो बर्मा, तीसरा है सुंदरलैंड और चौथा है वेस्टर्न घाट्स। इसके अलावा अगर हम दिसंबर 2021 तक की बात करें तो टोटल 22 बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट्स को नोटिफाई किया गया है 12 स्टेट गवर्नमेंट्स के द्वारा। साथ ही 159 प्लांट्स एंड 175 एनिमल्स को थ्रेटेंड स्पीसीज नोटिफाई किया गया है 18 स्टेट्स एंड 2 यूनियन टेरिटरीज के द्वारा। Which country will host the inaugural Olympic e sports week in 2023? कौन सा देश 2023 में ओलंपिक ई स्पोर्ट्स वीक की मेजबानी करेगा? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है सिंगापुर। तो जानिएगा इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने कंफर्म किया है कि Singapore first ever e sports week को होस्ट करेगा 2023 में, 22 जून से 25 जून के बीच में। Twenty fifth national conference on e governance held in which state और यूटी। ई गवर्नेंस पर 25वां राष्ट्रीय सम्मेलन किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में आयोजित हुआ है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है जम्मू एंड कश्मीर। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। तो department of administrative reforms and public grievances ने ministry of electronics and information technology government of India के साथ मिलकर, साथ ही state government of Jammu and Kashmir के साथ मिलकर twenty fifth national conference on e governance इसको ऑर्गेनाइज किया है कटरा जम्मू एंड कश्मीर में 26 से 27 नवंबर के बीच में। तो ट्वेंटी फिफ्थ एडिशन ये रहा है। सबसे महत्वपूर्ण इसका थीम क्या रहा? तो ऑप्शंस में आपके साथ सामने थीम भी पूछ सकता है, थीम याद रखिएगा, bringing citizens industry and government closer. ये जो कॉन्फ्रेंस है इसको union minister of state doctor Jitendra Singh द्वारा इनॉग्रेट की, किया गया है। इसी मौके पर जो ये यूनियन मिनिस्टर हैं इन्होंने national awards for e governance ये भी दिए हैं पांच कैटेगरीज में 18 ई गवर्नेंस इनिशिएटिव्स को।
और इनमें जिसने गोल्ड अवार्ड जीता है उसको पाँच लाख रुपए और जिसने सिल्वर जीता है उसको तीन लाख रुपए दिए गए हैं। यहाँ पर आपको जानना चाहिए मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज की जो ई पंचायत मिशन मोड प्रोजेक्ट है, जिसमें कि ई ग्राम स्वराज है और ऑडिट ऑनलाइन है, तो इनको excellence in government process re engineering for digital transformation इस कैटेगरी में गोल्ड अवार्ड दिया गया है। वहीं उत्तर प्रदेश की जियोलॉजी एंड माइनिंग डिपार्टमेंट को गोल्ड अवार्ड दिया गया है इनके माइन मित्र पोर्टल के लिए। साथ ही जम्मू एंड कश्मीर के श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट को गोल्ड अवार्ड दिया गया है इनके प्रोजेक्ट गास के लिए, जो कि एक ई लर्निंग इनिशिएटिव है बारह से अट्ठारह साल के एज ग्रुप के लिए। राजस्थान के श्री गंगानगर डिस्ट्रिक्ट को जो है गोल्ड अवार्ड दिया गया है इनके Ganga canal regulation and computerisation project के लिए। Who was conferred with the doctor Abdul Kalam Seva Puraskar? Doctor Abdul Kalam Seva Puraskar से किसे सम्मानित किया गया? सही आंसर ऑप्शन डी है रवि कुमार सागर। तो जानिएगा रवि कुमार सागर 22 साल के हैं, one of the youngest founders and CEO हैं आर के इनो ग्रुप के। इनको डॉक्टर अब्दुल कलाम सेवा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। आपको जानना चाहिए जब बिजनेसेस लॉकडाउन के कारण काफ़ी घाटे में जा रहे थे तब रवि कुमार सागर ने अपनी एंटरप्रेन्योरशिप जर्नी को शुरू किया। PPE kits, sanitisers, face mask ये मेडिकल स्टोर्स एंड हॉस्पिटल्स को इन्होंने सेल किए और केवल पचास हज़ार रुपये की इन्वेस्टमेंट के साथ इन्होंने दो करोड़ रुपए तक का बिजनेस टर्नओवर जनरेट किया। आपको जानना चाहिए डॉक्टर कलाम सेवा पुरस्कार ये Vande Bharat foundation and lead India foundation के द्वारा हर साल दिया जाता है। किस मौके पर? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, जो हमारे late former president of India रहे हैं डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम, इनकी बर्थ एनिवर्सरी को कमेमोरेट करने के लिए। Who has been awarded the United Nations highest environmental honor Champions of the Earth for 2022? 2022 के लिए संयुक्त राष्ट्र के सर्वोच्च पर्यावरण सम्मान चैंपियंस ऑफ द अर्थ से किसे सम्मानित किया गया? सही आंसर ऑप्शन डी है पूर्णिमा देवी बर्मन। तो जानिएगा आसाम से आती हैं ये कंजर्वेशनिस्ट हैं पूर्णिमा देवी बर्मन। इनको यूनाइटेड नेशंस का हाईएस्ट इन्वायरमेंटल ऑनर जिसका नाम है चैंपियंस ऑफ द अर्थ ये दिया गया है 2022 के लिए। और जो यूएनईपी है इसके जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं इंगर एंडरसन, इन्होंने ये champions of the earth 2022 awards को अनाउंस किया है नैरोबी केन्या में। यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम, ये यूएनईपी की फुल फॉर्म है। अच्छा, यूनाइटेड नेशंस एनवायरमेंटल प्रोग्राम। साथ ही आपको जानना चाहिए इनको तो मिला है, इन्हीं के साथ और कितनों मिला है, चार और लोगों को मिला है अलग कंट्रीज़ के। तो ये भी एक क्वेश्चन अपने आप में बनता है, कोई भी अवार्ड हो जो इंडिया के किसी पर्सन को दिया गया है उसी के साथ साथ विदेश के भी और किस, कुछ लोगों को दिया गया है, तो क्वेश्चन यहाँ से ही बन जाता है कि इनके साथ साथ और कितने लोगों को दिया गया है। तो चार और लोगों को ये पुरस्कार दिया गया है चैंपियंस ऑफ द अर्थ.
आपको जाना चाहिए एक वाइल्ड लाइफ बायोलॉजिस्ट हैं और हरगिला आर्मी इसको लीड करती है। ये जो आर्मी है ये ग्रेटर एडजुटेंट स्टॉर्क जो कि आप इस इमेज में देख पा रहे हैं, इसके प्रोटेक्शन के लिए कार्य करते हैं। According to the newly notified draft Aircraft Security Rules 2022, the Aviation Security Regulator, Bureau of Civil Aviation Security, has been empowered to impose penalties of up to what amount on airports and airlines for violation of security measures. नए अधिसूचित मसौदा विमान सुरक्षा नियम 2022 के अनुसार विमानन सुरक्षा नियामक नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो को सुरक्षा उपाय के उल्लंघन के लिए हवाई अड्डों और एयरलाइंस पर कितने राशि तक का जुर्माना लगाने का अधिकार दिया गया है? सही आंसर ऑप्शन ए है वन करोड़ रुपीस। तो देखिए मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन ने draft aircraft security rules 2022 notify किए हैं, जिसके तहत जो एविएशन सिक्योरिटी रेगुलेटर है bureau of civil aviation security, इसको आ, कहा इसको ये पावर दी गई है कि आप एक करोड़ रुपए तक की पेनल्टी लगा सकते हैं एयरपोर्ट्स एंड एयरलाइंस पर यदि वो सिक्योरिटी मेजर्स को वायलेट करते हैं। तो एक बार जब ये ड्राफ्ट फाइनलाइज हो जाएगा उसके बाद जो bureau of civil aviation and securities है ये 50 लाख से एक करोड़ रुपए तक का फ़ाइन एयरपोर्ट्स या फिर एयरलाइंस पर लगा सकती हैं। आपको जानना चाहिए जो रूल्स हैं ये एयरक्राफ्ट सिक्योरिटी रूल्स 2011 को सुपरसीड करेंगे और ये रूल जो है नोटिफाई करना ज़रूरी भी था क्योंकि पार्लियामेंट ने एयरक्राफ्ट अमेंडमेंट एक्ट 2020 को सितंबर 2020 में पास कर दिया गया है, जिसके तहत स्टैट्यूटरी पावर्स दी गई हैं bureau of civil aviation security को। India's industrial growth measured by the index of industrial production IIP recorded a growth of what percent in September as against a contraction of 0.7% in August. औद्योगिक उत्पादन सूचकांक द्वारा मापी गई भारतीय औद्योगिक वृद्धि ने अगस्त में 0.7% के संकुचन के मुकाबले सितंबर में कितने प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की है? सही आंसर ऑप्शन बी है 3.1%। तो देखिए index of industrial production IIP, इसके द्वारा हमारी जो इंडिया की इंडस्ट्रियल ग्रोथ है उसको मेजर किया जाता है। तो सितंबर के महीने में तीन परसेंट तीन दशमलव एक प्रतिशत की ग्रोथ यहाँ पर रिकॉर्ड की गई है, अगर हम कंपेयर करें अगस्त के जीरो दशमलव सात प्रतिशत कॉन्ट्रैक्शन से। ये डेटा नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस द्वारा रिलीज किया गया है। आपको बता दें मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो कि सबसे ज़्यादा यहाँ पर वेटेज रखता है 77%, इसमें 1.8% की ग्रोथ देखी गई सितंबर में। उसके बाद माइनिंग सेक्टर में 4.6% की ग्रोथ देखी गई। वहीं इलेक्ट्रिसिटी सेगमेंट में 11.6% की ग्रोथ देखी गई है।
आपको जानना चाहिए सितंबर 2022 के लिए जो quick estimates of index of industrial production है, जिसका बेस ईयर 2011-12 है, ये 133.5 रहा। आपको जानना चाहिए जो ये quick estimates of index of industrial production है, ये हर महीने के ट्वेल्थ को यानी कि जो 12 दिनांक होती है उसको जारी किए जाते हैं सिक्स वीक्स लैग के साथ। National Education Society for Tribal Students organised an online workshop EMRS principals and school heads in collaboration with which corporation. जनजातीय छात्रों के लिए राष्ट्रीय शिक्षा सोसाइटी ने किस निगम के सहयोग से E M E M R S प्रधानाचार्यों और स्कूल प्रमुखों के लिए एक ऑनलाइन कार्यशाला आयोजित की है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी है माइक्रोसॉफ्ट। जानिएगा National Education Society for Tribal Students N E S T S, ये एक ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन है मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के तहत। इन्होंने एक ऑनलाइन वर्कशॉप ऑर्गेनाइज की है एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल्स के जो प्रिंसिपल्स हैं, स्कूल हेड्स हैं, उनके लिए। किस थीम पर? एजुकेशन ट्रांसफॉर्मेशन फ्रेमवर्क पर। और इसके लिए इन्होंने किसके साथ कोलेबरेट किया है? Microsoft corporation India private limited के साथ। एक और इन्हीं से संबंधित करंट अफेयर है कि जो ये National Education Society for Tribal Students हैं, इन्होंने National Institute of Fashion Technology N I F T के साथ कोलेबरेट किया है, जिसके तहत इन्होंने कैरियर काउंसलिंग वर्कशॉप को ऑर्गेनाइज किया है इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास के जो स्टूडेंट्स हैं एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल के, उनके लिए। Which IIT based National Center of Excellence in Carbon Capture and Utilization has launched the assessment of CO2 geological storage potential in India? किस आईआईटी में स्थित National Centre of Excellence in Carbon Capture and Utilization ने भारत में कार्बन डाइऑक्साइड भूवैज्ञानिक भंडारण क्षमता का मूल्यांकन शुरू किया? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा आईआईटी बॉम्बे। तो देखिएगा नीति आयोग, नेत्र एनटीपीसी और आईआईटी बॉम्बे स्थित National Centre of Excellence in Carbon Capture and Utilization, इन्होंने भारत में CO2 geological storage potential का असेसमेंट जो है लॉन्च किया है और इसके तहत ये CO2 storage एटलस भी लॉन्च करने वाले हैं। जितने भी भारत में कुछ सिलेक्टेड कोल फील्ड्स हैं उनका एक CO2 storage एटलस ये लोग अब एक जारी करेंगे इसके तहत। Indian Navy launched which survey vessel large यानी कि SLV at Kattupalli in Tamil Nadu. भारतीय नौसेना ने तमिलनाडु के कट्टुपल्ली में कौन सा सर्वेक्षण पोत लार्ज लॉन्च किया? सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा इक्षक।
तो देखिए इंडियन नेवी ने इशक, ठीक है, इसको लॉन्च किया है। ये क्या है? एक सर्वे वेसल है, सर्वे वेसल लार्ज, एसएलवी, जो एसएलवी लिखा है इसका मतलब है सर्वे वेसल लार्ज। तो देखिए चार सर्वे वेसल इंडियन नेवी को मिलने हैं, उनमें से ये थर्ड है, इसका नाम है इक्षक। और कहाँ पर लॉन्च किया गया? कट्टुपल्ली तमिलनाडु में 26 नवंबर को। अच्छा, जो इसका नाम है इसका मतलब होता है गाइड। और किसके द्वारा इसको बिल्ड किया गया है? Garden Reach Ship Builders and Engineers और लार्सन एंड टोब्रो के द्वारा। आपको जानना चाहिए इस तरह की जो ये चार सर्वे वेसल लार्ज है, इनको बनाने का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने दिया था Garden Reach Ship Builders and Engineers Kolkata को साल 2018 में 2435 करोड़ रुपए की लागत के साथ। आपको बता दें इसमें जो फर्स्ट सर्वे वेसल रहा है उसका नाम संधायक रहा है, संधायक, और ये 5 दिसंबर 2021 को लॉन्च कर दिया गया था। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर देखेंगे। 2022 इप्सा ब्लाइंड फुटबॉल एशिया और Oceania championships held in which city? Answer is Kochi, Kerala. China ने यहाँ पर जीता है इस टूर्नामेंट को। Indian naval ship Shivalik and Kamorta completed visit to which country? Answer is South Korea. In India, National Organ Donation Day is observed on November 27 from 2010. National Cadet Corps, the largest uniformed youth organization in the world, raised in 1948, celebrated its 74th anniversary on November 27. The University Grants Commission has asked universities and colleges to host sessions on meditation and mental health developed by the Art of Living Foundation. Who is the founder of this foundation? Answer is Sri Sri Ravi Shankar. Who broke the world record for the highest individual score in men's list A cricket by hammering 277 off 141 balls against Arunachal Pradesh in the Vijay Hazare Trophy? Answer is Narayan Jagadeesan, Tamil Nadu. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है, इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस देख लेते हैं। Which state's milk federation owns the brand Aavin? How many women were there in the Constituent Assembly? The Martyrdom Day of Guru Tegh Bahadur is observed every year on November. In 2007, Jet Airways acquired which airline as a wholly owned arm and christened it Jetlite? In which state the Mamta scheme that targets pregnant and lactating women is being implemented? Which country announced a ban on the import or sale of communications equipment by Chinese tech company Huawei, citing an unacceptable risk to national security?
तो इन छह क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही गाइस आप Current Affairs Funda को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.